नमस्कार आपका स्वागति राजनामा टीवी पे मैं आपके साथ महारती गुष्टी संग केपुर वद्देख्ष ब्राजबूशन बच्छे बालिक पहलवानों के योन शोशन केश की शुकरवार को सुनवाई हुई दिल्ली की राउस एवन्य कोट ने कतितियों नुत्पिडन मामले में दायर आरोप पत्र पर संग्यान लेने पर विचार के लिए साथ जुलाई की तारिक ताय की है इससे पहले साथ 27 जुन को मामले की सुनवाई MPMLA कोट में हुई थी जहां कोट ने सुनवाई करते हुए कहा कि अब इस मामले में एक जुलाई से आरोप पत्र पर भहस होगी जिसके बाद कोट आरोप पत्र पर संग्यान लेगा साथ यह तरिक्त मुक्य मेटोपॉलिन मजिस्ट्रेट हरजी ती जस्पाल ने कहा था कि यह एक लंबा आरोप पत्र है जिसके बाद उन्होंने मामले में सनवाई सग्यत कर दी थी नया आरोप पत्र दायर किया गया इस पर गौर करना दिया जाए चुकि यह एक लंबा आरोप पत्र है इसलिए इस पर कुछ दिन विचार करने दिया जाए इन तीन दिनों में कोट पंदासो पन्नों की चार्शिट पर स्टड़ी करेगा पहलवानों ने इस मामले की जाच के लिए कोट में आचिका दायर की थी जिसमें नोंने कोट की निगरानी में मामले की जाच कराने की मांग की थी अब महीला पहलवानों ने इस आचिका को वापस लेने की मांग की है इस पर कोट ने कहा कि मामले में आरुपत दाखिल हो चुका है इसे में जांच की निगरानी की मांग वाली आचिका का अब कोई उचत्ति नहीं कोट ने पहलवानों के वकिल से ये भी कहा कि अगर आपको लगता है कि जांच की निगरानी की जरुवत है तो नहीं आचिका दाखिल कर सकते हैं इसी के साथ बने रहे राजनामा टीवी पर हन्यवाद